तो कहानी के शुरू होते ही एक आदमी तैरते हुए पानी से निकलता है। वो अपने आसपास की हर चीज को गौर से देखते हुए कहता है, नहीं, ये मेरी दुनिया नहीं, मेरी दुनिया कोई और है। कहाँ है मैं जानता हूँ, मेरे अंदर एक उम्मीद है कि मैं अपनी दुनिया में पहुँच जाऊंगा। ये कहते ही Kevin नाम का ये आदमी यहाँ से गायब हो जाता है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होकर हम Kevin को अपनी नॉर्मल दुनिया में देखते हैं। वो एक बार में बैठा है, बहुत ही ज़्यादा परेशान है क्योंकि स्टॉक मार्केट में उसका लगाया सारा पैसा डूब चुका है। इस टाइम पर मोली नाम की एक लड़की उसके पास आकर बैठ जाती है। वो Kevin से बात करना चाह रही थी। वो उससे कहती है, क्या हुआ, उदास लग रहे हो? Kevin जवाब में कहता है, हाँ बहुत परेशान हूँ, सो प्लीज यहाँ से चली जाओ। मोली कहती है, नहीं मैं तुम्हारे पास ही बैठूंगी क्योंकि उदास लोग मुझे बहुत पसंद है और वैसे भी मैं तुम्हारे लिए यहाँ नहीं आई, मैं अपने फ्रेंड से तुम्हारा मूड ठीक करने की पट लगा कर आई हूँ। Kevin अब ना चाहते हुए भी उसे अपने पास बैठने की इजाजत दे देता है। मोली की कंपनी अब उसे भी अच्छी लगने लगी थी। बातें करते करते ये लोग अच्छे दोस्त बन जाते हैं और कुछ ही अरसे बाद ये लोग शादी भी कर लेते हैं। वक्त गुजरता है, ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे। वो नहीं जानते थे कि उनकी ये खुशी ज्यादा अरसे चलने वाली नहीं, क्योंकि एक दिन ऑफिस से घर आते हुए ट्रक के साथ टक्कर होने पर Kevin का बुरी तरह एक्सीडेंट हो जाता है। उसे इस वक्त जब होश आया तो वो एक खाली रोड पे था, बिल्कुल जिंदा सलामत। वो इधर उधर देखता है, यहाँ एक बूढ़े आदमी के अलावा कोई नहीं था, ना कोई इंसान ना ट्रैफिक। वो इस बूढ़े आदमी से पूछता है, मेरा एक्सीडेंट हुआ था, मेरी गाड़ी कहाँ है, मेरा फोन, मुझे अपनी वाइफ को कॉल करनी है। और इस सब के जवाब में वो आदमी कहता है कि तुम ऐसा कुछ नहीं कर पाओगे Kevin, क्योंकि तुम एक दूसरी दुनिया में हो। ठीक एक्सीडेंट के टाइम पे मैं तुम्हें वहां से निकाल कर यहाँ ले आया था। यहाँ खड़ा हुआ बूढ़ा इंसान अब Kevin से अपना तारुफ करवाता है और कहता है, मैं Benefactor, मेरा काम है लोगों को एक दुनिया से दूसरी दुनिया में शिफ्ट करना। ये बातें करते करते वो Kevin को एक रेस्टोरेंट में बुलाया था। Kevin कहता है, मुझसे मजाक करना बंद करो, मुझे मेरी दुनिया में वापस जाना है, तुम आखिर मुझे यहाँ लाए क्यों हो? Benefactor कहता है, हाँ मैं तुम्हें इस दुनिया में इसलिए लेकर आया ताकि तुम भी मेरी तरह एक शिफ्टर बन जाओ। तुम्हारा काम होगा असली दुनिया से दुखी और गुस्से वाले लोगों को निकाल कर यहाँ इस दुनिया में ले आना। Kevin जवाब में कहता है, मैं नहीं मानता कि ऐसा कुछ पॉसिबल है, मुझे प्रूफ दो, ये जो तुम्हारे साथ वेट्रेस बैठी है इसे गायब करके दिखाओ। Benefactor कुछ भी बोले बगैर अपने हाथ पे बंधी हुई वॉच पे कुछ कोड दबाता है और ये लड़की यहाँ से गायब हो जाती है। सच्चाई जानने के बाद तो Kevin भी घबरा चुका था। उससे कहता है, मुझे कोई शिफ्टर नहीं बनना, प्लीज मुझे मेरी वाइफ के पास वापस भेज दो। पर Benefactor कहता है, नहीं, जब तक अब तुम शिफ्टर नहीं बन जाते तुम यहीं रहोगे। लेकिन Kevin शिफ्टर बनने से भी इनकार कर देता है। वो कहता है, मैं किसी को भी असली दुनिया से उठाकर यहाँ नहीं लेकर आऊंगा। वो अब गॉड से प्रे करने लगा था कि गॉड उसे यहाँ से निकाल लें। उसे गॉड से प्रे करते हुए देखकर Benefactor गुस्सा होकर वहां से चला जाता है। जिसके बाद Kevin इस दुनिया को देखने के लिए बाहर निकलता है। यहाँ के लोगों में गुस्सा था, अजीब अफरा तफरी थी, कोई किसी से बात नहीं करता था, लड़ाई झगड़े थे, फैमिलीज तो यहाँ ना होने के बराबर थी। यहाँ खाने को ज्यादा कुछ नहीं था, लोग भूख के मारे एक दूसरे को मार देते थे। वक्त गुजरता है और आहिस्ता आहिस्ता Kevin को इस जगह रहते हुए पाँच साल गुजर जाते हैं। इस दुनिया की न्यूज में आज भी खबर थी कि Benefactor ने Kevin को शिफ्टर बनने की ऑफर की थी और Kevin ने उसे मना कर दिया था। Kevin की अभी तक यही कोशिश थी कि उसे यहाँ पे कोई शिफ्टर मिल जाए जो उसे उसकी वाइफ के पास पहुँचाती, लेकिन आज तक वो अपनी इस कोशिश में कामयाब नहीं हुआ था। यहाँ उसका एक गेब्रियल नामी दोस्त भी बन गया था, जिसके लिए Kevin ने यहाँ पर बाइबल लिखी थी, जो कि यहाँ लिखना मना था। खैर, Kevin अब एक ऐसे इंसान के पास जाता है जिसके पास ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके जरिए असली दुनिया के लोगों को देखा जा सकता है। Kevin यहाँ पे अपनी वाइफ को देखना चाहता था। काफी ट्राई के बाद उसे वो दिख भी जाती है। वो इस आदमी से कहता है, मैं अपनी वाइफ के पास वापस जाना चाहता हूँ, मुझे इसकी लोकेशन बताओ। लेकिन वो आदमी कहता है, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मेरे बस में बस इतना ही है कि मैं तुम्हें तुम्हारी वाइफ को दिखा दूँ। Kevin यहाँ से निकलकर बाहर आ जाता है। बाहर बहुत से लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे। Kevin और उसका दोस्त गैब्रियल भी इन लोगों में जाकर खड़ा हो जाता है। पुलिस उनके आगे खड़ी हुई थी। अचानक इन्हीं प्रोटेस्ट करने वाले आदमियों में से एक आदमी भागते हुए दूर जाकर गायब हो गया। उसके यहाँ से भागते ही पुलिस ने लोगों पे गोलियां बरसाना शुरू कर दी थी। Kevin और गैब्रियल एक बिल्डिंग के अंदर छुप जाते हैं और यहाँ Kevin गैब्रियल से कहता है, वो आदमी भागने में इसलिए कामयाब हो पाया क्योंकि वो एक शिफ्टर था, मुझे भी बस एक शिफ्टर ही चाहिए। और इस बात पे गुस्से में गैब्रियल जवाब देता है, बस छोड़ भी दो अपनी कोशिश, ना तो तुम्हें कोई शिफ्टर मिलेगा और ना ही तुम यहाँ से बाहर जा पाओगे। Kevin अब अपने लिए शॉपिंग करने के लिए एक शॉपिंग मॉल में जाता है, जहाँ वो एक बच्चे को देखता है। सात साल का ये बच्चा Kevin की आंखों के सामने ही गायब हो चुका था और अगले ही पल यहाँ वापस भी आ चुका था। इस बच्चे को देखकर Kevin को अपना बेटा याद आता है, जो भी ऐसे ही एक शॉपिंग मॉल में गायब हो गया था। ये चीज़ याद करके Kevin और भी ज्यादा उदास हो चुका था। यही मॉल में Kevin को नादिर नामी एक आदमी भी मिलता है। वो आदमी यहाँ Kevin को असली नाम से पुकारता है और उससे कहता है, मैं जानता हूँ तुम भूखे हो, अगर तुम चाहो तो मेरे घर आकर खाना खा सकते हो। नादिर यहाँ पे एक वो इंसान था जिसके पास फैमिली थी, उसकी वाइफ, दो बेटियां। Kevin उसके साथ उसके घर चला जाता है। नादिर जानता था कि Kevin को आज भी बाइबल याद है और दूसरी दुनिया की बहुत सी चीजें जो ये लोग भूल चुके हैं। वो चाहता था कि Kevin उसकी बेटियों को वो सब सिखाए जो उसे याद है, जिसके बदले वो उसे उसके घर में रहने भी देगा और उसे खाना भी देगा। इससे पहले कि Kevin एक्साइटेड हो पाता, यहाँ पर अलार्म बजना शुरू हो जाते हैं। जल्दी से ये लोग न्यूज़ चलाकर देखते हैं तो इन्हें पता चलता है कि Benefactor जो काफी सालों से इस दुनिया में वापस नहीं आया था, कल वो वापस आने वाला था। ये जानकर Kevin की तो उम्मीद जैसे दोबारा से जाग गई थी अपनी दुनिया में जाने की। Kevin जल्दी से अब उस आदमी के पास आता है जिसके पास असली दुनिया में लोगों की लोकेशन जानने वाली टेक्नोलॉजी थी। वो उसे मूली की लोकेशन मांगता है, पर ये आदमी Kevin को बताता है कि तुम मूली की लोकेशन तब तक नहीं जान पाओगे जब तक शिफ्टर वाला वो खास किस्म का ब्रेसलेट तुम्हारे पास नहीं होगा। अब शिफ्टर वाला ब्रेसलेट सिर्फ Benefactor के पास था और अगर Kevin को वो हासिल करना था तो उसे Benefactor को मारना था, जिसके लिए वो गैब्रियल से गन ले लेता है। हालांकि वो जानता है कि इस दुनिया में गन रखना इलीगल है। सुबह होती है, Benefactor भी इस दुनिया में आ चुका था। पुलिस की सख्त सिक्योरिटी थी।
लोग Benefactor से मिलना चाहते थे क्योंकि वो उसे अपना गॉड मानते थे, लेकिन Kevin नहीं। Kevin उसे शूट करने के लिए पुलिस से बचते बचाते ही किसी तरह उसके रेस्टोरेंट में पहुंच जाता है। इससे पहले कि Kevin उसे शूट कर लेता, Benefactor उसके हाथ में गन देखते ही खुद को यहाँ से गायब कर लेता है। अब पुलिस को भी ये बात पता चल चुकी थी कि Kevin Benefactor पर हमला करने के लिए आया था, इसलिए वो रेस्टोरेंट के बाहर से ही Kevin के ऊपर गोलियां चलाते हैं। Kevin एक साइड पर छुप जाता है। उसे अब ये बात समझ आने लगी थी कि शायद वो कभी अपनी वाइफ से नहीं मिल पाएगा और ये सोचते ही वो जोर जोर से रोने लगा। तभी Benefactor उसके सामने आकर कहता है कि आज से कितने साल पहले मैंने तुम्हें शिफ्टर बनने की ऑफर की थी, तुम मेरी बात नहीं माने, इसीलिए आज पछता रहे हो। अगर तुमने मेरी बात मान ली होती तो तुम आज यहाँ रो ना रहे होते, या तुम आज अपने घर होते, या इन लोगों के मसीहा बन चुके होते। Kevin कहता है, नहीं बनना मुझे किसी का मसीहा, मुझे बस मेरे घर जाना है, मेरी वाइफ के पास, मोली के पास। उसके बाद काट कर Benefactor से पूछता है, तुम्हारे पास गन कहाँ से आई? गैब्रियल ने दी है ना? ये कहते ही वो अपनी शिफ्टर मशीन के जरिए गैब्रियल को भी यहाँ टेलीपोर्ट कर लेता है। गैब्रियल को अच्छी खासी सुनाने के बाद Benefactor Kevin से कहता है, तुम्हें क्या लगा मुझे यहाँ पे होने वाली किसी चीज का नहीं पता चलता? तुम जो बाइबल के पेजेस लिखते हो मुझे उसका भी पता है। ये कहते ही वो यहाँ से गायब हो चुका था। उसके जाते ही पुलिस वाले जो बाहर खड़े हुए थे वो भी इनके ऊपर गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं। एक गोली गैब्रियल को लगती है जिससे वो मर जाता है, जबकि Kevin सोफे के पीछे छुपकर अपनी जान बचा लेता है। अपने इसी बचाव के दौरान Kevin की नजर पड़ती है गैब्रियल के हाथ पे। उसके हाथ में शिफ्टर वाला ब्रेसलेट था, यानी इतनी बड़ी सच्चाई उसके अपने दोस्त ने उससे छुपा कर रखी कि वो एक शिफ्टर था। लेकिन खैर, अब Kevin इस डिवाइस के जरिए मोली की लोकेशन का पता चलाकर वहां जा सकता था। गैब्रियल के हाथ से उतारी हुई इस डिवाइस को अपने हाथ में पहनते ही Kevin कुछ कोड्स मिलाता है और यहाँ से अचानक टेलीपोर्ट होकर किसी और दुनिया में पहुंच जाता है। ये Kevin की दुनिया नहीं थी, वो पहचान चुका था। वो दोबारा कुछ कोड एंटर करता है और यहाँ से टेलीपोर्ट होकर किसी दूसरी दुनिया में गिर जाता है। इस मर्तबा वो पानी में गिरा था और ये वही सीन है जो हम मूवी के स्टार्ट में भी देख चुके हैं। ये भी उसकी दुनिया नहीं, वो जानता है, लेकिन वो अपनी वाइफ को ढूंढते हुए अपनी दुनिया में पहुंच जाएगा, उसे ये उम्मीद है। वो दोबारा कुछ कोड एंटर करता है और एक दूसरी दुनिया में टेलीपोर्ट हो जाता है। ये दुनिया किसी पागल खाने से कम नहीं थी और यहाँ पर डॉक्टर गैब्रियल था। उसे यहाँ पर गैब्रियल के कई वेरिएंट मिलते हैं जो पूरी तरह उसके पीछे पड़ चुके थे। वो इनसे बचते बचाते दूसरी तरफ जाता है तो यहाँ उसे रोती हुई एक लड़की दिखाई देती है। ये लड़की शायद उसने कहीं देखी थी। रोते हुए ये लड़की बताती है कि तुम्हारी वजह से आज मेरी जिंदगी यहाँ पे पागलों जैसी हो गई है। याद है ना, तुमने ही Benefactor से कहा था कि मुझे गायब करके दिखाओ, उसने मुझे टेलीपोर्ट करके यहाँ भेज दिया और आज तक मैं यहाँ पे हूँ। ये जानकर Kevin को थोड़ा बुरा लगता है। वो टीना से अपने किए की माफी मांगता है और अभी ये सब बातें कर ही रहा था वो कि यहाँ पर गैब्रियल के वेरिएंट्स आ जाते हैं जो उसे शूट करना शुरू कर देते हैं। इससे पहले कि Kevin मर जाता, वो दोबारा अपनी डिवाइस पे कुछ कोड एंटर करके एक दूसरी दुनिया में टेलीपोर्ट हो जाता है। इस दुनिया में Kevin को अपना ही दूसरा वेरिएंट नजर आ रहा था, ये कह लें कि उसका हम शक्ल। गुस्से में वो Kevin से पूछता है, तुम कौन हो और यहाँ कैसे आए? Kevin को कुछ समझ नहीं आ रहा था, वो उससे माफी मांग रहा था और इसी दौरान वो दूसरा आदमी Kevin के हाथ में वो डिवाइस देख लेता है। वो Kevin से कहता है, ये डिवाइस तुम्हें कहाँ से मिली? ये मुझे दे दो, इसके बदले तुम मुझसे जो चाहो मैं तुम्हें वो दूंगा। लेकिन Kevin ये डिवाइस उसे देने से मना कर देता है क्योंकि उसे हर हाल में अपनी दुनिया में अपनी वाइफ के पास जाना था। इससे पहले कि अब वो सामने वाला आदमी Kevin के ऊपर गोली चलाता, Kevin दोबारा डिवाइस के ऊपर कुछ कोड एंटर करके उसी दुनिया में पहुंच जाता है जहाँ पे Benefactor था। इस टाइम वो नादिर के घर पे गिरा था। वो देखता है कि नादिर पुलिस की गोलियों से जख्मी हो चुका है क्योंकि पुलिस को लग रहा था कि नादिर ने Kevin को छुपाया है। मरता हुआ नादिर भी यहाँ अपनी वाइफ को एक उम्मीद देकर जाता है कि एक ना एक दिन वो जरूर यहाँ से निकल जाएगा। Kevin अब बिना वक्त ज़ाया किए उस आदमी के पास जाता है जिस आदमी के मॉनिटर Kevin के पास मौजूद इस डिवाइस की मदद से उसकी वाइफ की लोकेशन उसे बता सकते थे। जितने में वो आदमी Kevin की मदद करने के लिए मोली की लोकेशन ढूंढ रहा था, इतने में पुलिस वाले भी Kevin को ट्रैक करते हुए यहाँ पर आ चुके थे। वो बस Kevin को अरेस्ट ही करने वाले थे, पर उससे पहले ही Kevin का साथी Kevin को मोली के लोकेशन का कोड बता देता है, जिस कोड को एंटर करते हुए पुलिस के अरेस्ट करने से पहले ही Kevin मूली के पास अपनी असल दुनिया में पहुंच चुका था। मूली जो इस टाइम मॉल में थी, वो भी इतने सालों बाद Kevin को यहाँ पे देखकर हैरान थी। हैरान होने के साथ साथ गुस्सा भी। वो Kevin से कहती है, तुम्हें याद है तुम मुझे अकेला छोड़ गए थे? Kevin कहता है, नहीं, मैंने तुम्हें कभी नहीं छोड़ा। वो अपने हाथ में पहनी हुई अपनी वेडिंग रिंग उसे दिखाता है और कहता है कि जितने भी साल मैं तुमसे दूर रहा, तुम्हारी याद में रहा, मैं तुम्हारे पास आने की कोशिश करता रहा मूली, मेरी बात का यकीन करो। लेकिन इस टाइम मूली उससे कहती है कि तुम जहाँ से आए हो वहाँ वापस चले जाओ, क्योंकि मैंने अब दूसरी शादी कर ली है। Kevin ये सुनकर टूट सा गया। वो मूली से कहता है, नहीं प्लीज मूली, ऐसा नहीं करो, मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा। मूली उसकी हालत देखते हुए कहती है, अच्छा ठीक है, अगर तुम मेरे साथ रहना चाहते हो तो मेरी एक शर्त है, हमारा जो बच्चा गुम गया था तुम उसे ढूंढ कर ले आओ मेरे पास, मैं भी सब कुछ छोड़ दूंगी, हम दोबारा से अपनी लाइफ जीना शुरू कर देंगे। मूली यहाँ से जा चुकी थी और Kevin टूट चुका था। इसी दौरान हम देखते हैं कि Benefactor दोबारा उसे यहाँ से टेलीपोर्ट करके अपनी दुनिया में ले जाता है। Benefactor अब बहुत ही ज्यादा गुस्से में था। वो Kevin से कहता है, तुम्हें क्या लगा था तुम इतनी आसानी से ये दुनिया छोड़ जाओगे और मैं तुम्हें कुछ भी नहीं करूंगा? तुमने जितना भी कुछ मेरे साथ बुरा कर लिया है अब तुम उसकी सजा भुगतोगे। Kevin ऐसे खामोश था जैसे अब उसके साथ कुछ भी हो जाए उसे फर्क नहीं पड़ता। Benefactor कहता है, तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, एक ये कि मैं तुम्हें तुम्हारी वाइफ के पास तुम्हारी पुरानी लाइफ में वापस भेज दूं और दूसरा ये कि जिस लड़की को तुम्हारी वजह से मैंने पागल खाने भेजा था उस लड़की को मैं उसकी लाइफ में भेज दूं। Benefactor शायद उसका इम्तिहान ले रहा था क्योंकि इस टाइम जिस दुनिया में Kevin था इस वक्त इस दुनिया में हर कोई सेल्फिश बन चुका था। Benefactor जानता था कि Kevin अपनी लाइफ में वापस जाने का फैसला करेगा, लेकिन हैरान कुन तौर पे वो उससे उल्टा फैसला करता है और लड़की को उसकी पुरानी लाइफ में भेजने का फैसला कर देता है। Kevin की बात मानते हुए Benefactor ने टीना नाम उस लड़की को उसकी फैमिली के पास वापस भेज दिया था। ये लोग देखते हैं कि अपने घर जाकर वो बहुत खुश थी, लेकिन Benefactor गुस्से से पागल हो चुका था क्योंकि Kevin हर मर्तबा उसकी सोच से उलट काम करता था और इस वक्त वो गुस्से में Kevin को गोली मार देता है। Kevin की आंख एक नई दुनिया में खुली। वो एक बार के पास खड़ा था। वो बार के अंदर चला जाता है जहां उसे अपनी वाइफ मूली बैठी दिखाई देती है।
Kevin को ये एक चांस लग रहा था। वो मोली के पास आता है और उससे पूछता है, उदास लग रही हो, क्या हुआ? Kevin की तरफ मुँह करते हुए मोली कहती है, अठारह घंटे की शिफ्ट की है, अभी घर भी जाना है, थक गई हूँ। अभी ये लोग बातें ही कर रहे थे कि अचानक मोली के पास उसकी बेटी की कॉल आ जाती है और ऐसे Kevin को पता चलता है कि इस दुनिया में मोली मैरिड है। उसके फोन कट करते ही वो मोली से पूछता है, क्या तुम मैरिड हो? मोली कहती है, हाँ, पर मैं आप अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहती। ये सुनकर तो उसकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा था। वो यहाँ मोली से बातों ही बातों में दोस्ती कर लेता है और फिर चाय के लिए भी इनवाइट करता है। ऐसे ही कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी हो जाती है। Kevin और मोली दोबारा से एक हैप्पी लाइफ जीने लगे थे। कहानी के आखिर में Kevin बताता है, मैं जानता हूँ कि ये मेरी दुनिया नहीं है, लेकिन मैं इस दुनिया में एडजस्ट कर लूंगा क्योंकि इस दुनिया में मेरे साथ दोबारा मेरी वाइफ मोली है। जो बताते हुए ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है।